हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके चैनल Brainfood में। इस video में हम Exam Pattern के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें हम ना आपका जो पॉलिटिकल साइंस का जो ग्लोबलाइजेशन वाला जो सब्जेक्ट है उसके बारे में बात करेंगे कि उसका Exam Pattern कैसा रहने वाला है। तो ये मेरे पास एक पेपर है जिसमें आपके जो आपका जो सिलेबस है, अगर आपको सिलेबस नहीं पता होगा पॉलिटिकल साइंस का तो आप मुझे इस video में comment करना कि आप मुझे सिलेबस बताइए, तो मैं आपको सिलेबस की वीडियोस भी प्रोवाइड करवा दूंगी। इससे पहले हम देख लेते हैं कि इस, इस जो एग्ज़ाम है आपका, ये जो आपका जो, जो आपका जो डिसिप्लिन का जो सब्जेक्ट है कौन सा, ये जो आपका पॉलिटिकल साइंस का ग्लोबलाइजेशन का जो डिसिप्लिन का जो सब्जेक्ट है, इसके Exam Pattern के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो हम देख लेते हैं इसमें कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं आपसे। पहले आप ये जान लीजिए ना कि इसमें ना टोटल आपको एट क्वेश्चन दिए हैं, एग्जाम में आपको एट क्वेश्चन दिए हैं और इनमें से आपको टोटल ओनली फोर क्वेश्चन करने हैं। और इसमें आपको एक तरीके से चॉइसेस भी दे रखी हैं कि एट में से ओनली फोर क्वेश्चन करने हैं, तो आपके लिए एक तरीके से ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियली होगा। और अगर आप पेपर देना तो आप ये हमेशा ध्यान रखना कि कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हैं, बेशक कि आप वो आप इंग्लिश में देना चाहते हैं तो सारे क्वेश्चन के आंसर हमेशा इंग्लिश में लिखें, और अगर आप हिंदी में देना चाहते हैं तो जितने भी क्वेश्चन होंगे उनके जो एग्ज़ाम वो होंगे पैटर्न होंगे वो सब हिंदी में लिखने होंगे। ये नहीं कि आप एक क्वेश्चन इंग्लिश में कर दें और दूसरा क्वेश्चन इंग्लिश वो हिंदी में कर दे रहे हैं, तो ये बेकार, ये रॉन्ग हो जाता है आपके एग्ज़ाम के लिए। तो अब देख लेते हैं इनके जो क्वेश्चन दे रखे हैं वो किस टाइप से दे रखे हैं। जो ये फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, वैश्वीकरण क्या है और वैश्वीकरण के राजनीतिक, सांस्कृतिक और तकनीकी आयामों की व्याख्या कीजिए। आपको पता है कि वैश्वीकरण क्या है, ग्लोबलाइजेशन किसे कहते हैं हम। आपने, मैंने आपको सारी वीडियोस पॉलिटिकल साइंस की प्रोवाइड करवा रखी है, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हो और आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो तो मेरी वीडियोस को देख लेना, आपको क्लियर हो जाएगा। तो वही चीज़ है कि वैश्वीकरण क्या है और वैश्वीकरण के राजनीतिक और सांस्कृतिक और तकनीकी आयामों की व्याख्या करनी है। आपका फर्स्ट क्वेश्चन इस टाइप से दे रखा है और ये किस यूनिट से, आपका जो यूनिट फर्स्ट है ये उस यूनिट का क्वेश्चन फर्स्ट है। ओके, तो वैसे ही अब जो क्वेश्चन सेकंड है आपको वो दे रखा है, जो वर्ल्ड बैंक है, जो विश्व बैंक की भूमिका के विशेष संदर्भ में उत्तर दक्षिण विवाद पर बहस की व्याख्या कीजिए। आपको मैंने जो डब्ल्यू बी ओ वर्ल्ड बैंक, इसके हर चीज़ के बारे में बताया कि इसका उद्देश्य क्या है, इसके मतलब लक्ष्य क्या है, ये सब डब्ल्यू बैंक वो वर्ल्ड बैंक है क्या, इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसका इसके बारे में भी आपको लिखना है। ऐसे जो थर्ड क्वेश्चन है वो है कि वैश्वीकरण की प्रक्रिया में राज्य संप्रभुता की संकल्पना में बदलाव आया, आपने उत्तर के पक्ष में उपयुक्त उदाहरण दीजिए कि वैश्वीकरण की प्रक्रिया ने राज्य संप्रभुता की मतलब उसमें क्या चेंजेस लाए हैं, तो उसके आपको ओपिनियन देना है, अपना अपना पक्ष देना है। तो इस टाइप से क्वेश्चन आपसे पूछा गया, वो भी एग्जाम्पल देकर आपको उसका अपना वो देना है, पॉइंट ऑफ व्यू बताना है।
ऐसी जो आपका क्वेश्चन फोर है वो है वैश्वीकृत दुनिया के संदर्भ में वैश्विक नागरिक समाज की भूमिका की चर्चा करनी है कि ग्लोबल। और आपको मैंने ये भी बताया था कि जो अगर आपने ये वीडियो देखी होगी तो आपको मैंने ये भी बताया कि वैश्वीकरण की जगह ना आपसे ना पेपर में कभी भी ना क्या दूसरा नाम क्या इसका होता है वैश्वीकरण का, इंग्लिश में तो हम इसे ग्लोबलाइजेशन कहते हैं, बट हिंदी में इसका एक डिफरेंट नेम क्या है, वैश्वीकरण और भूमंडलीकरण। इनको इस नाम से भी जाना जाता है, वैश्वीकरण कह ले या भूमंडलीकरण कह ले। तो आपसे पेपर में कुछ भी नहीं देकर पूछ सकते हैं कि हाँ भूमंडलीकरण क्या है और इसके आयाम बताएं, तो इस टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो आप कंफ्यूज मत होना। तो यही चीज़ है कि वैश्वीकरण और भूमंडलीकरण एक ही वर्ड्स है। अब क्वेश्चन फिफ्थ आपका क्या है कि विकासशील देशों पर वैश्वीकरण के प्रमुख प्रभाव बताने हैं कि जो विकासशील देश होते हैं, जैसे हमारा जो इंडिया है वो क्या है, विकासशील देश है, परंतु जो अमेरिका है वो कैसा है, विकसित देश है। तो डेवलपिंग और डेवलप्ड कंट्री आपको पता ही है, मैंने आपको वीडियोस में भी कितनी बार जो पॉल साइंस की अगर वीडियोस आपने देखी होंगी मेरी, उसमें मैंने दो तीन वीडियोज़ में आपको यही चीज़ बता रखी कि हाँ विकासशील देश क्या है, विकसित देश क्या है, और उसके उपयुक्त उदाहरण के साथ आपको स्पष्ट करना है कि वैश्वीकरण का कैसे प्रभाव विकासशील देशों पर पड़ता है। तो यही चीज़ें आपको एग्जाम्पल देकर उसको डिफाइन करना है। और अगर आपको एग्जाम्पल कभी नहीं भी पूछता ना पेपर के अंदर कि हाँ आप इसको उदाहरण देकर इस स्पष्ट करना है, परंतु अगर नहीं भी पूछता है तो अगर आप अपने क्वेश्चन को अच्छा बनाना चाहते हो, उसे अट्रैक्टिव बनाना चाहते हो और ज़्यादा मार्क्स गेन करने वाला बनाना चाहते हो, तो आप कभी भी एग्जाम्पल ज़रूर दे दिया करें। और एग्जाम्पल देकर ही कभी भी क्वेश्चन को एक तरीके से एक्सप्लेन करेंगे तो एक तरीके से वो बहुत अच्छा क्वेश्चन भी दिखता है और उसको आंसर को समझने में भी टीचर को बहुत ज़्यादा आसानी होती है। अब ऐसी जो क्वेश्चन सिक्स है वो आपका है कि वैश्वीकरण का विरोध करने में वैश्विक सामाजिक आंदोलन किस हद तक सफल रहे हैं, कि जो वैश्वीकरण का विरोध करने में जो सामाजिक आंदोलन होते थे वो किस हद तक क्या रहे हैं, सफल रहे हैं। विस्तार से व्याख्या करनी है इसकी, आपको एक्सप्लेन करना है। अब ऐसे जो क्वेश्चन सेवन्थ है वो आपको पूछे कि क्या आपको लगता है कि जो वैश्वीकरण के दौरान पर्यावरण के लिए गंभीर खतरा उत्पन्न हो गया है, और अपने उत्तर में मतलब अपने उत्तर के पक्ष में तर्क देना, आपको अपना ओपिनियन बताना है इसके लिए कि क्या वैश्वीकरण सच्ची में जो है पर्यावरण के लिए गंभीर खतरा उत्पन्न करता है, तो आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताना है। अब ऐसे जो क्वेश्चन एट है इसमें आपको है ना फोर मतलब वो पार्ट में डिवाइड करके क्वेश्चन एट दे रखा है। कैसे दे रखा है आपको, इसमें फोर पार्ट दिए हैं, कैसे ए पार्ट दे रखा है, बी पार्ट, सी पार्ट और फिर ऐसे ही जो डी पार्ट आपको दे रखा है। अब इसमें से आपको दो करने होंगे, आपको यहाँ पर लिख भी रखा है कि किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी करनी है। अगर आपको भूमंडलीकरण, जिसे मैंने भूमंडलीय ऊष्मीकरण, आप ये ध्यान रखना कि ग्लोबल वार्मिंग को भी ना हम भूमंडलीकरण, भूमंडलीय ऊष्मीकरण कहते हैं, इसे हम भूमंडलीयकरण नहीं कहते। भूमंडलीयकरण का मतलब होता है वैश्वीकरण, ओके। ऐसे ही फिर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, जिसे मैंने आईएमएफ बताया था, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जिसे कहते हैं, इसकी स्थापना के बारे में मैंने आपको बता रखा है। और फिर जो सी है उसमें आपको देखा है वैश्वीकरण के आर्थिक आयाम, और डी ऑप्शन है आपका संयुक्त राष्ट्र महासभा। तो यही चीज़ें हैं। तो इसमें आपको आपने देख लिया कि आपसे किस टाइप से क्वेश्चन पूछे गए हैं, और जो यूनिट जो फर्स्ट है उसमें से तो आपको डिफरेंट टाइप से ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिया। और ज़रूरी नहीं कि यही क्वेश्चन के पैटर्न आपके भी पेपर में रहेंगे। इसमें क्या होता है ना, कभी कभी जनरल बेसिस पे भी आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है जो चैप्टर के अंदर इंक्लूड होता है, आपको चैप्टर की हेडिंग वो नहीं दिखेगी, बट वो चैप्टर के अंदर एक छोटा सा पॉइंट होगा, उसी से क्वेश्चन उठ के आ जाते हैं। तो ये चीज़ आप नोटिस करके चलना, आप अपने चैप्टर को पूरा अच्छे से पढ़ना। तो यही था। अब आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें, जिससे कि उनके लिए भी हेल्पफुल हो सके, कि उनको भी पता चल सके कि हाँ Exam Pattern कैसा रहेगा जो आपको ग्लोबलाइजेशन का पॉलिटिकल साइंस का सब्जेक्ट है उसका। और एंड तक वीडियो देखने के लिए आपका थैंक यू। अब हम मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।